रेडर 6 इस गेम का नाम आपने सुना ही होगा और अगर नहीं सुना तो मैं हूना आपको बताने के लिए यह यह फ्री फायर और पबजी को भी टक्कर दे सकती है मैंने ऐसे क्यों बोला इस बात को समझने के लिए तो आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी देखो गैस ये भी आर गेम बहुत सारी लोगों को बहुत पसंद आ रहा है और कुछ लोगों को पसंद नहीं आ रहा है तो किसी को लगता है ये गेम एक इंडियन गेम नहीं है और किसी को लगता है ये इंडियन गेम है तो दोस्तों यहां पे मैं यह बात clear कर देती हूँ इस game को बनाया गया है Soft Star Group के द्वारा जो की Taiwan की company है और इस game को publish किया है Starlight Gaming ने जो की Indian company है यानि कि यह game made in India नहीं made for India है तो यह game इंडिया में नहीं बना है इंडिया के लिए बना है तो चलो इस game को खेल के भी देख लेते हैं आखिर यह game कैसा है ओके यह है एक प्यारासा इंटरफेस और यहां पे गाईस आप लोग एगरी कर लेना मैंने भी कर लिया था उसके बाद आपको यहां पे लॉग इन करने के बहुत सारे option मिल जाते हैं सबसे बहतरीन चीज़ की जो है आपका नाम यहां पे आप लड़का हो यह लड़की स्लेक्ट कर लेना उसके बाद अपना नाम प्यारासा रख लेना उसके बाद गाईस हम लोग गेम में आगे बढ़ते हैं तो अभी हमें तीन कैरेक्टर्स दिये गये हैं जिसमें से गाइस हमको सिर्फ एक चूज करना है जिसको लेके हमें गेम प्ले करना होगा वैसे यह एलमेंट्स यू नाम का जो चीज है ना वह बहुत साधा इंपोर्टेंट है तो आप जो फिर्स्ट वेच खिलोगे ना वह आप समाल के खेलना कहीं यह वेच्ट ना हो जाए विसे गाइस यह बहुत जरूरी चीज है इस गेम में क्योंकि एलमेंट्स यूगे बिना आप कोई भी मैच नहीं खेल सकते है उसके लिए या तो आपको एड़ देखने पड़ेंगे या फिर आपको शायद मुझे भी नह लगते हो आप थोड़े से शॉक्ट हुए होंगे ना क्योंकि यह पे होर्स है सिर्फ लॉबी में नहीं गेम के अंदर भी होर्स है और सिर्फ होर्स ही नहीं बहुत सारी चीजे है जिन्हें आप देखके शॉक्ट हो जाओगे वह आपको आगी पता चलेगा और याइस यह उसका जो एनिमेशन है कमाल का लगता है सच में बहुत ही अच्छा है और थोड़े सा मुझे कंट्रोल समझनी आ रहा था यहां पर प्लेन से उतरते कैसे हैं मुझे मैं बहुत हैंडल करने की कोशिश की इधर उतर जाने की पास मैं सिदे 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 नीचे ही जाते तो बैस मैं चले गई फ्यू मॉमेंट्स ले दे ला है ओके अगी गैस मेरे सामने एक बंदा अरे मेरे अथ में गली नहीं है ओके ओके अरे भाई कितना जादा रिकॉइल हो रहा है ओवभई ओवभई वाउ वाहो यह किलोने पर जो भी नोटिफिकेशन आ रहे ही मुझे ब दो एक्तिक हूं यागास मुझे लगता है कि यह गंसकेज की अगर मुझे मानलों की 16 मंग रहे हैं तो अगर मैंने 16 गंसकेज कंड कर लिए तो वह गंस्केज मुझे यह पर्मनेंट मिल जाएगी हाँ तो क्या मैं इसे भी रख सकती हूं और यह सब ले सकती हूं और इतनी सारे अनिमी ओ नहीं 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 करते हैं नाइस नाइस अब सेकंड की बारी नाइस अब सीक्रियू मैं सीकरियू अरे रिकॉल मतब रिलोड का अप्शन आगया है ओ रिकॉयल भी बहुत होता है इसके वज़े से रिलोड बहुत करना पड़ता है समझ रहें नहीं यह चीज अच्छी नहीं है बाकी तो मुझे हर चीज बहुत अच्छी लग रही न्यू गेम है न्यू एक्स्पिरियंस बहुत अच्छा लग रहा है फिलाल मैं लूट कर रहे हूं वैसे तो गाइस कुछ भी नहीं मिल रहा है खास यहां पर लूट करने से अब वहाँ पे चलते हैं और यहां पर गाइस मुझे एक गोसरी का बिक्टृरी वे गाइस की खेचेना भी यहां पुल्क्त आप इस McCarthy शोरी है इस 가지श्टा का मिल चेना अरश मड़ Weekly आपको तभी समझ आई है जब आप इस गेम की स्टॉरी देख़ोंगे शेक्टूरी तो हें में होती है जब आगे की बाते हम श्रू करते हैं है इ इसके बाद हम जब इसको खत्म कर देते हैं तब हमें इसको रिस्पॉन करने का अप्शन मिल जाता है यानि की एक जैसा कुछ और दूसरा यह है मुतान्त या फिर मत पता नहीं गाइस इसका प्रणाशेशन मुझे पर यह हमारा सिर्फ एनिमे है इसको हम कभी भी रिस्पॉन या फिर मतलब कि यह हमारा पैट कभी नहीं बन सकता हाँ इसे एक आर्पीजी गन भी मिलती है ओ गाइस एक एकस्पेरिमेंट करते हैं देखो यह हमारा एनिमी है और हमारा पैट भी यहां पर एवेलेबल है तो फिर ठीक हम मुटान्ट या पता नहीं क्या नाम है यार इसक बन्दा तो एक फटके में मर गया कितना पावरफूल है यह चिंपांजी अमें गोरिला गाइस इसके पास ना एक आर्पीजी गन मिलिया है यानि कि यार दो गन के आलावा हम तीसरी गन आर्पीजी रख सकते हैं यह बहुत अच्छी बात है भाई ही इस गेम के बादे में जितना भूलू उतना कम है गाइस मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यह गेम और देखो गाइस इन से मिलो यह त्री नंबर से मैं तो नोब हूँ लेकिन मुझसे भी नोब यह है क्योंकि इसको नहीं पता है कि यह हमारे दोरा टीम हो चुका है यार लिखा हुआ तो आता बन जाते हैं और अगर वुल्फ बन गया है तो फिर देखना जाए खेल शुरू अब यह देखना यह बंदा दो हीट में मर जाएगा अरे भाई, क्या था ये, OMG, ओके, अब हम इसके बारे में बात करते हैं, अब हम काम की बात करते हैं, गाइस, उसके बाद आती है बारी और एनिमल की, जो की है डाइनासौर, जो की अपडेट में आया है, यानि की ये पर्मनेंट नहीं है, बाकि जो आपने तीन एनिमल से आते हैं, और ये अपडेट में आते हैं, पहले होते थे मकडी छोड़े चोड़े, और अभी डाइनासौर आ गया है, जिसके उपर हम बैट सकते हैं, ओ भाई, इसकी हाई इतनी है, कि नॉर्मल में, मतलब नॉर्मल स्क्रीन पर तो दिखी नहीं रहा है, ये, देखो, दिख और ये डोंगी बाबा पता नहीं क्या कर रहा है, कहाँ चले गए, यार आजओ, हमें थोड़ा चलना भी है, थोड़े दूर तक, गई स्राइट से देखो, थोड़ी सी एबिलिटी दी गई है, एक है पैर पटकने वाली, और एक गुर्राने वाली, तो मैं ये एबिलिटी भी दिखाऊंगी, तो डोंगी बाबा आचुके हैं, तो चलो, जल्दी से चलते हैं, ओ भाई, क्या ही है, मसता है, यार मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, और अरे भाई, ये पेड भी गर जा रहा है, इसका चलने से ही, इसको भी गराते है, ओ यार, कितना अच्छा अनिमेशन है, इसका पेड़ सच में गिर रहा है, एकदम रियालिस्टिक लग रहा है, और ठीक तरीके से आप देख लो, इस मेरा फोन बिल्कुल भी लैग नहीं हो रहा है, यार, बहुत अच्छा गेम है, आप लोग को भी एक बार ट्राय करना चाहिए, तो हमारा अगला दैनसारस है, घूंड़ना तो पड़ेगा, यहीं पे आसपास तो था गई पे, ग्रीन गलर का डैनसारस जो की बहुत चोटा सा है, और यहां पर देखो गाईस दिग गया वो, फिर मैं सूचे यह कितना प्यारा कितना क्यूट सा है, लेकिन यार, जैसे ही मैं कार से उतरी, यह चोच मारने लग गया, फिर मैं सोची, रुम जखर गुजे, तुझे बताती हूँ, और यार, मैंने इसको कार से उड़ा दिया, बिचारा कितना प्यारा था, ने, ने, ऐसा गाईस, बिल्कुल आप मत सोचना, क्योंकि उस बिचारे का चारा हम खुद होते हैं, तो एग ऐसे मिल जाएगा, डाइनसौर का एग ऐसे मिलता है, फिर उसके बाद आप रिस्वान कर सकते हो, तो यह है गाईस, सबसे लास्ट वाला डाइनसौर, देखो, यह मेरा टीमेट के ऐसा बैठा हुआ, इसके उपर, एक बच्चे की तरह, और यार, यह तो मेरा सबसे फे जाली हो, और हाँ, जितने मुझे मिले, उसमें यह लास्ट वाला डाइनसौर था, इनके अलावा और भी थे, यह तो मुझे भी नहीं बतागा, इसकी खासियत आप देख रहे हो, इसके पास तीन तीन एबलिटी है, एक तो उड़ने वाली, और देखो, इसने कैसे आग छो ओए हम basically travel कर सकते है, मान लोग की एक जगह है पोछिनों और एक जगह है संतोसा, जो कि बहुत दूर दूर है, लेकिन अगर इन दोनों पोड़न को हम एक एक जगह पे लगा देते हैं, तो हम उन दोनों जगह पे पोड़न में आने जाने से जा सकते हैं, ऐसा समझ लो, तो फीलगे दुनिया जहां पर में港 प citrus peaks dual अभी चल रहा गनेश जी वाला तो हम लोगों के यहां पयां पॉटवश सामें को जोगे और हुए तो पर पॉट पो लगें हम उच्छाओं ऑप सहट बहुत ज़ादा है डीटेल में बता दिया यह सब चीजे अब इस गेम की एक और खास बात मैं आपको बताने वाली होगा इस गेम में होते हैं मौसम चेंज तो पहला मौसम तो नौर्मल सा होता है जिसमें धूप वगरा निकली हुई होती है वो नौर्मल है दूसरा होता है विंटर का जिसमें सौंबी वगरा आ जाते हैं और धूंद सीच आ जाती है वो विंटर है ऐसा मान सकते हैं और सबसे लास्ट हम मान सकते हैं बारिश को जिसम नॉर्मली बारिश वगरा होते रहती है अब बात करते हैं विक्टरी कैसे होगी तो जैसे ही आप लोगों को ऐसा हेलिकॉप्टर का साइन दिखने लगे और एक मैसेज भी मैप में आपको दिखेगा वैसे ही आप उस साइन के पीछी-पीछे चले जाना वहाँ पे एक हेलिप पता होना चाहिए कि एलिमेंट you की बिना आप हेलिकॉप्टर पे नहीं चड़ सकते तो फिर अगर जिस बंदे के पास हेलिमेंट यू है उसी बंदे को हेलिकॉप्टर पे चड़ना पड़ेगा लास्ट में लेकिन वह बंदा एलिमनेट हो जाता है तो फिर आप उस पालिम मन बुलना, थेंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में